आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे इनहरिटेंस अफ टू जीन टू जीन के इनहरिटेंस के बारे में हम लोग देखेंगे इसमें हम लोग इसको डाय हैबरीट क्रॉस भी बोलते हैं इनहरिटेंस अफ टू जीन को जो है डाय हैबरीट क्रॉस बोलते हैं इसको हम लोग dihybrid cross बोलते हैं आगे क्या लिखा हुआ है यह हम लोग देखते हैं cross made to study simultaneous inheritance of two pair two pair of mendelian factor of gene two pair of mendelian factor of gene यहां two contrasting character हम लोग लेते हैं तो इसको dihybrid cross कहा गया है इसके through जो है दिया गया है law of independent assortment dihybrid cross के आधार पे दिया गया है dihybrid cross के आधार पे क्या दिया गया है यह यह dihybrid cross के आधार पे दिया गया है law of independent assortment यह law of independent assortment यह क्या है law of independent assortment कराई कि this law states that यह law बताता है this law state that when two pair of trades यानि कि दो contrasting character when two pair of contrasting character two pair two pair of contrasting character हम लोग रोते हैं two pair of trades trades यानि कि contrasting character are combined in a hybrid जब दो जो है trades combined किया जाता है hybrid में segregation of one pair of character होता है segregation of one pair of character होता है दोनों pair में से segregation of one pair of character होता है is independent of other pair कराईगी जो हो रहा है ये independent है independent of other pair जो character का segregation हो रहा है वो independent है दो नया कंबिनेशन लेते हैं, हम लोग क्या क्या लेते हैं, एक राउंड ग्रीन ले रहे हैं, और दुसरा रिंकल यलो ले रहे हैं, एक करेक्टर क्या है एक कॉंट्रास्टिंग करेक्टर है राउंड और रिंकल का और दूसरा कॉंट्रास्टिंग करेक्टर है ग्रीन और यलो का ये पहला कॉंट्रास्टिंग करेक्टर हो गया और ये क्या हो गया दूसरा कॉंट्रास्टिंग करेक्टर हो गया तो दो का यह दूसरा contrasting character है तो यह दो तरह के character वाले हम लोग लिये round green and wrinkled yellow are are formed due to independent assortment of seed shaped round wrinkled round wrinkled shape के लिये हम लोग seed shape round and wrinkled लिये और दूसरा के लिए हम लोग seed color लिये हम लोग क्या लिये green yellow and green यह लिये अब यहाँ diagram के थुरू हम लोग देखने की कोसिस करते हैं यह f1 generation है यह f1 generation की बातचीत हम लोग कर रहे हैं यह क्या लिये है round और yellow लिये है round को capital T capital T लेते हैं और yellow को capital Y capital Y record के लिए हम लोग यह small r small r और green के लिए small y small i तो यह जो gamut formation करेगा यह करेगा r capital R capital Y और यहाँ पे जो wrinkled green है वो gamut formation करेगा small r और small y यह f1 generation में जो मिल रहा है f1 generation में वो कैसा मिलेगा round और yellow मिलेगा round और yellow इसका जो है यह होगा r capital R small r और capital Y और small i इसका genotypic combination होगा तो यह जो है selfing करता है फिर यह selfing करता है यह f1 generation में जो मिला है हमें यह round yellow मिला है इसके genetic composition जो है यह r capital R small r और फिर capital Y और small y यह है तो यह gamut बनाएगा यह gamut बनाएगा तो क्या बनाएगा यह जब gamut बनाएगा तो यह जो है r r y बनाएगा यह r जो है यह y के साथ एक बनाएगा दूसरा जो है small r जो है यह फिर y के साथ बनाएगा और तीसरा जो है यह r y यह तीसरा जो है यह r y के साथ यह बनाएगा और चौता जो है small r small y small r small y के साथ ये बनाता है तो एक साइड का हम लोग अमाल लेते हैं ये मेल गैमिट्स ये बना तो इस साइड हम लोग female गैमिट्स को लेंगे तो ये फिर इसके साथ ये ओलब इसके साथ cross करके बनाएगा R capital R capital Y फिर ये जो है इसके साथ cross इसके सांथ क्रॉस करेगा, इस तरह से हम लोग बनाएं, यह जो है इसके सांथ क्रॉस करके यह बनाएं, यह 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 इसके सांथ क्रॉस करके यह बनाएं, तो यह जो हम लोग क्रॉस देख रहे हैं यहां पर फिनोटिपिक रेसियो जो आ रहा है फिनोटिपिक रेसियो वह फिनोटिपिक रेसियो आ रहा है राउंड यलो नाइन है राउंड ग्रीन तीन है और रिंकल्ड यलो तीन है और रिंकल्ड ग्रीन जो यह वन है यह जो रेसि आ रहा है, can be derived as a combination series, combination series of, यहाँ पर यह, three यह गलतिस लिखा हुआ है, यह nine yellow, one green and three round, three round and one wrinkled, this derivation can be written as follow, yellow, कैसे हम लोग लिख सकते हैं इसको, three round, one wrinkled, three yellow and one, यह होगा, green, nine round होगे यह, yellow, three wrinkled होगे, yellow होगे, three round और green होगे, और एक wrinkled और green यह होगा, तो इसको जो है, हम लोग बोलते हैं, die hybrid ratio जिसको हम लोग बोल रहे हैं, यह die hybrid ratio को दुबारा हम लोग देखते हैं, die hybrid ratio में यह क्या करते हैं, die hybrid ratio में two contrasting character लेते हैं, yellow और wrinkled एक character होगे और yellow और green एक दूसरा character होगे, हम लोग अगर यह two contrasting character यहाँ पे लिए हैं, तो इसका जो है genotype हम लोग इसमें लिखेंगे, capital RR क्योंकि यह dominant है, और color के लिए capital Y, capital Y लिखेंगे, क्योंकि यह dominant है, wrinkled के लिए हम लोग small r, small r लिखते हैं और green के लिए हम लोग small i, small i लिखते हैं, जब यह gamut formation करेगा, तो इसका half हो जाएगा, rr के लिखेंगे, yy के लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, गैमिट हो गया, तो यहाँ पे F1 generation में जो बना, F1 generation में जो बना, वो क्या बन रहा है, यह dominant है, round और yellow जो है dominant है, तो इसका combination यह होगा, capital R, small r, और capital Y, small i यह होगा, और यह जब यहाँ पे gamut बनाएगा, यह जो male gamut यहाँ पे यह बना रहा है, और यह female gamut यह बना रहा है, फिर आपस में यह cross करके यह बनाएगा, जैसा कि यह इस चार्ट में F2 generation में हम लोग यह देख रहे हैं, इसका जो result आएगा, वो आएगा, यह result आया, phenotypic ratio इसका यह आया, phenotypic ratio, phenotypic ratio में क्या देख रहे है, 9 जो है yellow, round और yellow आया, 3 round और green जो है, और 3 wrinkled और yellow है, और wrinkled और green जो है, एक आया, तो यह इसका जो है, यह phenotypic ratio इसका आगया, फिर next में हम लोगा, next video में, chromosomal fury of inheritance हम लोग करेंगे, chromosomal fury of inheritance, next में करने की कोसिस करेंगे हम लोग,